गाइज आप सभी WhatsApp तो बहुत चलाते होंगे और 2024 में आप आ चुके हैं और आपको WhatsApp के बहुत सारे फीचर्स के बारे में नहीं पता होगा, लेकिन आपको मैं कुछ इंपॉर्टेंट फीचर यहाँ पे बताने वाला हूँ WhatsApp के, जिनको यदि आप जान लेंगे तो आप फायदे में रहेंगे। बहुत ही यहाँ पे बढ़िया फीचर है, आपको जानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि नए-नए फीचर्स आने वाले हैं WhatsApp के, अभी और बहुत बाकी है। तो आप उन फीचर्स के बारे में भी जानना चाहते हैं तो हमें subscribe जरूर कर लीजिएगा। फेसबुक पर वीडियो देख रहे हैं तो फॉलो जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको बता देता हूं।
तो गाइज आपको क्या करना होगा मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता देता हूं। सबसे पहले तो आपको WhatsApp ऐप ओपन कर लेना है। मैंने यहाँ पर ये WhatsApp ऐप ओपन कर लिया है, ठीक है। अब ऊपर आप देखिए यहाँ पर आपको ये थ्री डॉट्स दिखाई देगा, तो हम इस पर क्लिक कर देंगे। यहाँ थ्री डॉट्स है, मैं इस थ्री डॉट्स पे क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे सेटिंग्स पे क्लिक कर दूंगा। सेटिंग्स पे क्लिक कर दिया। अब गाइज यहाँ पे जैसे कि आपने WhatsApp ऐप ओपन कर लिया, अब एक ही ऐप में आप दो अकाउंट चला सकते हैं। जैसे कि अभी मैं अपना एक WhatsApp अकाउंट यहाँ पे चला पा रहा हूँ, आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे मैं दो WhatsApp अकाउंट भी चला सकता हूँ, वो कैसे? तो आपको ये आइकन दिख रहा है ना, ये डाउन एरो का, हम इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करेंगे तो नीचे आप देखिए यहाँ पे ऐड अकाउंट का ऑप्शन दिख रहा है, हम इस पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप अपना दूसरा अकाउंट भी यहाँ पे लॉगिन कर सकते हैं। अब जब आप दूसरा अकाउंट लॉगिन कर लेंगे, नंबर डालना है, जैसे फर्स्ट अकाउंट आपने लॉगिन किया था, नंबर डाल के ओटीपी आता है, वेरीफाई कर लेना है, वो काम आप कर लीजिएगा। अब ये काम यदि आपने कर लिया है दोस्तों, तो अब आपको क्या करना है, आ, आपको सिंपल सा यहाँ पे आप दो अकाउंट यहाँ पे चला सकते हैं। जैसे ही आप वो काम करेंगे तो यहाँ पे थ्री डॉट्स पे क्लिक करेंगे ना, तो नीचे आपको स्विच अकाउंट का ऑप्शन दिखेगा। तो जब भी आपको दूसरा अकाउंट चलाना हो तो स्विच अकाउंट पे क्लिक कर दीजिएगा, आपका दूसरा अकाउंट लॉगिन हो जाता है। ठीक है, मैं यहाँ पे वीडियो लंबी ना हो इसलिए यहाँ पे शॉर्ट में आपको बता दे रहा हूँ, आप करिएगा, ये हो जाएगा। अब सेकंड है दोस्तों कि मान लो कि आपकी गर्लफ्रेंड या आपका बॉयफ्रेंड, कोई भी व्यक्ति, कोई भी रिलेटिव आपका हो सकता है, और आप चाहते हैं कि जब आप WhatsApp पर ऑनलाइन आए तो कोई भी आपको ऑनलाइन ना देख पाए, उस सामने वाले व्यक्ति को ये पता ना चले कि आप ऑनलाइन हैं, ठीक है, और इसके अलावा वो आपका लास्ट सीन ना देख पाए। लेकिन एक शर्त है कि यदि वो आपका ऑनलाइन या लास्ट सीन नहीं देख पाएगा तो आप भी नहीं देख पाएंगे किसी का। तो इसके लिए क्या करना है, आपको थ्री डॉट्स पे क्लिक करके सेटिंग्स पे क्लिक कर देना है, यहाँ पे प्राइवेसी पे आपको क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करने के बाद लास्ट सीन एंड ऑनलाइन पे क्लिक कर देना है। अब यदि आप चाहते हैं कि कोई भी व्यक्ति आपका लास्ट सीन ना देख पाए तो आपको नो बॉडी पे क्लिक कर देना है, और इसके बाद में आपको सेम एज लास्ट सीन इस पे क्लिक कर देना है, जिससे कोई भी आपको ऑनलाइन ना देख पाए। ये तो ये ट्रिक यहाँ पे ऊपर वाली तो लास्ट सीन नहीं देखने के लिए है और नीचे वाली आपको ऑनलाइन नहीं देखने के लिए। तो हम इस पर क्लिक कर देंगे, ये काम हो गया बस। अब कोई भी व्यक्ति आपको नहीं देख पाएगा। और आप चाहते हैं कि सिर्फ आपके कुछ ही व्यक्ति आपके आपको ऑनलाइन देख पाए, तो इस पर क्लिक करना होता है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ माई कॉन्टैक्ट एक्सेप्ट और यहाँ पे आप चूज कर सकते हैं उस व्यक्ति को जो आपको लास्ट सीन देख सकता है। और उसके बाद में नीचे सेम एज लास्ट सीन पे क्लिक कर देना है। ये ट्रिक होती है दोस्तों। अब यहाँ पे हमने ये काम कर लिया है। अब तीसरी ट्रिक क्या है दोस्तों, वो मैं आपको बता देता हूँ। तीसरी ट्रिक ये है कि अब मान लो आपको किसी ने वीडियो कॉल किया, ठीक है, आपको कोई कॉल करता है वीडियो कॉल, तो वहाँ पे वो व्यक्ति आपका आईपी एड्रेस पता कर सकता है। पहले ऐसा होता था कि पता कर लेते थे और अब भी होता है, लेकिन अब हम ये काम कर सकते हैं कि हम यहाँ पे आईपी एड्रेस दिखने वाली जो सेटिंग है उसको हम बंद कर सकते हैं। अब उसके लिए क्या करना होगा वो भी मैं आपको बता देता हूँ। सिंपल सा तरीका है, यहाँ पे आपको वही प्राइवेसी पे क्लिक करना है। तो हम यहाँ पे प्राइवेसी पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे एडवांस्ड का ऑप्शन दिखाई देगा ये, तो आप इस पे क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है protect IP address in calls. तो यहाँ पे कॉल्स करते हैं ना दोस्तों, तभी आईपी एड्रेस का पता लगता है। तो यहाँ पे आप इसको यहाँ पे ऑन कर दीजिएगा। अब वो व्यक्ति आपका आईपी एड्रेस नहीं देख पाएगा कॉल करने पर। तो ये व्हाट्सअप की ट्रिक है, मुझे लगा कि आपको पता नहीं होगा तो इस वजह से मैंने वीडियो बना दी। अब आपको पता हो तो ठीक है, आप अपने दोस्तों को भी बताइए, और आपको नहीं पता हो, आपको पता चल गया तो वीडियो शेयर जरूर कर दीजिएगा। और ऐसी वीडियो देखने के लिए MS Jadoun YouTube channel को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।